आज संडे है and I just woke up और I just thought कि आज व्लॉग करने से अच्छा है रूम टोर दिया जाए because आज से बेटर क्या ही दिन होगा क्योंकि आज कोई क्लासेज नहीं है obviously college नहीं है Sunday है and I'm all free because Monday to Saturday तो time ही नहीं होता हम खुदी रूम में नहीं रहते हैं पूरा पूरा दिन college में निकल जाता है so आज Sunday है and I'll just give you my room tour I'll also give you guys my hostel tour because हमारा hostel बहुत अच्छा है so but आज के वीडियो में it's just going to be the room tour so guys judge मत करना please क्योंकि वैसे तो रूम साफी है मेरा actually I have OCD तो रूम साफी रहता है but hostels room और ऐसे ही होते हैं सब के एक जैसे ही rooms होते है so yeah let's just start और अब रूम के भार चलते हैं और भार से record करते हैं so let's start so let's start with the room tour and यह हमारा wing है और हमारा room number है 320 और यहां पे ना अगर आप देखो let me show you हर रूम में ना यहाप एक गेट पे होल किया गया है so obviously मैंने अपने रूम में न्यूस्पेपर लगा रखा है so let's just enter our room so this is my room और let's just start from the start यह मैंने आपको बताया था कि मैंने duct room ले रखा है तो यह duct है and let me just close the door actually और यहां पे full size mirror है and यह मेरी जो रूम में आएगी उसका side है जो की खाली है because there is no roommate तो यह bookshelf है यह table है and then this is the chair और यह दो बड़े बड़े अलमराज है cupboards है जो actually यह वाला जो मेरी रूम में आएगी वो लेगी and that is mine so यह पूरा empty है obviously then this is the bed जो की obviously roommate का है खाली है then this is my bed actually यह मेरा पेड है and then this is the cupboard उपर जो shelf है उसमें मैंने अपने bags रख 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 है जिसमें समान हम लेकर आयते तो वो है और वो खुला इसलिए है क्योंकि बंद करने के लिए मेरी हाइट नहीं पहुच रही वां तक so this is my cupboard and let me open the cupboard and just show you guys so this is my cupboard and yes यह कपड़े बहुत जादा है I know मैं बहुत जादा कपड़े लेकर आ गई थी जो कि पहनने में कुछ नहीं आ रहे literally कुछ नहीं आ रहा सिर्फ वो यूनिफॉर्म है ना वही पूरे दिन रहती है and then दिन में लोव टीश that's it और हमारी कब़ड ना काफी बड़ी है काफी सारा समान आ जाता है कब़ड में as you all can see सारा समान basically इसमें आई जाता है so yeah कब़ड is good then this is my side of the table so if we start from here यहां पे हमारे साहीं बाबा बैठे है जिनकी रोज सुबा मैं पूजा करके ही रूम से निकलती हूँ जब तक पूजा नहीं होती I don't get out of the room so यह हमारे locks रखे है जो एक कबड में लगता है और एक में गेट पे लगता है यह हमारी chair है जहां पे towel सूख रहा है then this is the balty mandatory stuff bottle and यह हमारे laundry bag है जो laundry दी जाती है तो अभी जैसी 10 कपड़े हो जाएंगे हम laundry वाले को दे आएंगे यह college bag है charger and यह तो shells खाली है अगर आप सोचो कि books का है तो अभी बिल्कुल starting है हमको हमारा slabbers नहीं मिला है इसलिए अभी books a lot नहीं हुई है तो books भी आ जाएंगी कुछ दिनों में अगर आपको विंडो के भार का थोड़ा देखना है तो बेसिकली विंडो भी काफी अच्छी है विव भी बहुद अच्छा है विंडो नेट यह जो है इसको खोल के दिखाते है यह देखो भार का आप विव तो अच्छी ओर देखी चोके हो बाहर क्रिकीट मैच चल रहा है इसलिए इतनी जाधा रावाज आ ल tutorial में आपको अभी बाहर क्रिकेट मैच चल रहा है सीनि़ और जूनिरिव के पीच में और यह सोभा से चल रहा है और यह चली रहा है और और धायाम यह आप देख सकते हो यह खुला रहता है विकिस पिजिन्स का यहां पर बहुत ज़ादा बस यही है हमारा छोटा सा रूम और यहां पर सारे रूम सेम है बस एसी ड़क्ट और फैन का डिफरेंस आता है बाकि सारे रूम सेया सब कुछ सेम है यही था और पूरे वीडियो में आपको बैग्राउंड को बहुत आवास आई होगी तो प्लीज उसको एग्नॉर करना क्योंकि भार एस इस शोन यूं कि भार क्रिकेट मैं चल रहा है और यह सोभा से चल रहा है सो जिस्ट इग्नॉर आट और यहां बहुत चोटा वीडियो है बहुत चोटा है बहुत चोटा है